गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं एकदम बढ़िया होंगे। तारीख है 2 September और आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs लेकर मैं आप सभी के सामने हाजिर हूं। अब तक जो भी घटित हुआ वो सब आज आपके सामने। फिलहाल सबसे पहली खबर, धुलीखेल नेपाल का WHO मान्यता प्राप्त स्वस्थ शहर। अब ये क्या प्रोग्राम है? ये एक प्रोग्राम ऐसा है कि जैसे हम सभी जानते हैं कि सभी शहरों की आबादी जो है वो लगातार बढ़ रही है, तो ऐसी स्थिति में जो भी वहां के निवासी हैं कहीं उनके साथ, उनकी हेल्थ के साथ कोई समझौता ना हो, इसलिए 2014 में WHO ने एक प्रोग्राम शुरू किया था और ये बनाया था healthy city network. Healthy city network में आज की डेट में 70 शहर शामिल हैं। फिलहाल एशिया के केवल दो ही शहर अभी तक इसमें शामिल हैं। एक है आपका पुणे, ये पिछले साल इसमें शामिल हुआ था, पुणे का बांदा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इसमें शामिल है, जबकि दूसरा जो है वो नेपाल का है धुलीखेल। तो ये नेपाल का धुलीखेल इस, इस मान्यता में शामिल होने वाला दूसरा एशियाई शहर और जबकि नेपाल का पहला शहर। इसमें चार चीजों पर ध्यान दिया जाता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में अगर बात करें तो good health and wellbeing sustainable development goal number 3, इसके अलावा sustainable cities sustainable development goal number 11 और partnership for the goal sustainable 17। तो ये स-, तीन गोल जो है वो WHO के लिए मान्यता है, 3, 11 और 17, जिसके हिसाब से ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है। बात करते हैं वर्ल्ड हेल्थ डे की। तो वर्ल्ड हेल्थ डे जो है ये प्रतिवर्ष आपका 7 अप्रैल को मनाया जाता है, क्योंकि 7 अप्रैल 1948 को WHO का गठन किया गया था। WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया गया था। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहां पर है? इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान समय में टेड्रोस एधानॉम घेब्रियस इसके प्रेसिडेंट हैं। 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया गया। इस बार 2024 में इसकी थीम रही my health my right, my health my right. आगे बढ़ते हैं। आपको पता ही चल गया होगा पेरिस ओलंपिक में क्या, पेरिस पैरालंपिक में क्या चल रहा है। तो शूटर मनीष नरवाल ने रजत पदक जीता है और भारत को इस तरीके से अब 4 क्या 5 मेडल प्राप्त हो चुके हैं, जिसमें से रुबीना फ्रांसिस ने भारत को पांचवां कांस्य पदक, पांचवां मेडल दिलवाया कांस्य पदक के रूप में। उन्होंने 10 मीटर पिस्टल में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। वहीं अवनी लेखारा ने गोल्ड मेडल जीता है। मनीष नरवाल ने 10 मीटर पिस्टल में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। मोना सॉरी सिल्वर मेडल जीता है। मोना अग्रवाल ने यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल जीता है और प्रीति पाल जो कि स्प्रिंटर है उन्होंने यहाँ पे ब्रॉन्ज मेडल जीता है। कल तक की स्थिति में भारत 24वें स्थान पर है 5 मेडल के साथ। राजगीर बिहार 8वीं महिला एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी करने वाला है। एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी की अगर हम लोग बात करें तो महिला की पहली जो खिताबी भिड़ंत हुई थी वो 2010 में हुई थी। 2010 में ये प्रतियोगिता दक्षिण कोरिया में खेली गई थी। अभी इसका 8वां संस्करण आपका राजगीर बिहार में खेला जाएगा। 2023 में ये प्रतियोगिता रांची भारत में ही खेली गई थी, जहां भारत ने जापान को हराकर ये प्रतियोगिता में स्थान हासिल किया था, विजयी स्थान हासिल किया था। तो भारत ने अब तक ये प्रतियोगिता दो बार जीती है, एक बार 2016 में, एक बार 2023 में। भारतीय हॉकी, महिला हॉकी टीम की बात की जाए तो इनको यहाँ पर नववर्णा के रूप में जाना जाता है। इनका निकनेम है नववर्णा भारतीय महिला हॉकी टीम का। वर्तमान समय में हरेंद्र सिंह भारतीय महिला हॉकी टीम के कोच हैं, जबकि सलीमा टेटे भारतीय महिला हॉकी टीम की कैप्टन है। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के लिए एशियन चैंपियन ट्रॉफी की शुरुआत 2011 में होती है। भारत ने यह प्रतियोगिता अब तक सर्वाधिक चार बार जीती है, एक बार 2011 में, फिर 2016 में मलेशिया में, फिर उसके बाद मस्कट ओमान में पाकिस्तान और भारत को संयुक्त विजेता घोषित किया गया था। और पिछली बार यानी आखिरी प्रतियोगिता 2023 में हुई थी चाइ इंडिया में, जहां पर भारत ने मलेशिया को हराकर एशियन चैंपियन ट्रॉफी जीती थी। अगली प्रतियोगिता चाइना के हुलुनबीर में आयोजित की जाएगी 2024 में। राजीव गौबा सेवानिवृत्त हो गए हैं, वहां पर टीवी सोमनाथन कैबिनेट सचिव के पदभार को संभाल रहे हैं। कैबिनेट सचिव का कार्यकाल जो होता है वो दो वर्ष का होता है। अपॉइंटमेंट ऑफ कैबिनेट कमेटी इसके द्वारा, जिसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, उनके द्वारा इनका अपॉइंटमेंट किया जाता है। फिलहाल राजीव गौबा की जगह टीवी सोमनाथन आ गए हैं और कैबिनेट सचिव में ये पांच वर्ष तक रहे थे। सबसे अधिक समय तक कैबिनेट सचिव रहे ये। सबसे अधिक समय तक इनके बाद प्रदीप कुमार सिन्हा रहे थे। सबसे पहले जो आपके कैबिनेट सचिव थे वो थे एनआर पिल्लई। एनआर पिल्लई 1950 50 50 में 1950 में आपके कैबिनेट सचिव बनाए गए थे। गुजरात के कच्छ पर तट पर एक तूफान आकर टकराया है, उस चक्रवात का नाम है अशना। अशना नाम जो है ये पाकिस्तान द्वारा दिया गया है और इस तरीके के तूफान जो हैं वो अगस्त में पिछली बार 1976 में आया था, तब उसके बाद अगस्त में ये पहली बार आ रहा है। मतलब अरब सागर में तूफान आते रहते हैं, लेकिन अगस्त में ये तीसरी बार, मतलब उन्नीस सौ छिहत्तर के बाद पहली बार आ रहा है। अभी नाम की बात की जाए तो ये अशना जो नाम है ये पाकिस्तान ने दिया है, जबकि इसके बाद जो आएगा चक्रवात वो कतर देगा जिसका नाम दाना होगा। उसके बाद सऊदी अरबिया का नाम फेंगल लिया जाएगा। इससे पहले रेमल आया था, रेमल नाम ओमान ने दिया था। मिचोंग नाम जो है वो म्यांमार ने दिया था। तो ये ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं जो नॉर्थ इंडियन ओशन में आते हैं, उनके नाम जो है अलग अलग देशों के हिसाब से हर बार अलग अलग होते हैं। Air chief marshal Vivek Ram Chaudhari ने Indian heritage, Indian air force का एक कॉमिक बुक्स लॉन्च किया है। दो कॉमिक बुक हैं, एक है आपका flying find your calling, find your calling major general Arjan Singh, sorry air marshal Arjan Singh के ऊपर है, कैसे वो सेना में शामिल हुए। दूसरी कहानी द बोरा बॉयज के ऊपर है। द बोरा बॉयज 1971 में जो भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था उसको लेकर के यहाँ पर है। तो इसका विमोचन जो है वो विवेक राम चौधरी द्वारा किया गया है और इसका जो बनाया गया है भारतीय फिल्म विकास निगम लिमिटेड द्वारा इन पुस्तकों को डिजाइन किया गया है।
एक सितंबर को केरल के मुख्यमंत्री जो हैं उन्होंने भारत के सबसे बड़े एरो लॉन्च का उद्घाटन किया। इसका नाम कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे आपको ये मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पर जाते हैं, आपकी फ्लाइट डिले हो जाती है तो आपको फाइव स्टार सुविधाएं मिलेंगी। स्विमिंग पूल आपको यहाँ पे मिल जाएगा, एयर लॉन्च मिल जाएगा, बाकायदा आपको बढ़िया सा कैफे वगैरह यहाँ पर मिल जाएगा। और ये देश का सबसे बड़ा एरो लॉन्च होगा जो कि कोचीन एयरपोर्ट पर ओपन किया गया है। पिनराई विजयन जो है वो इसका उद्घाटन कर चुके हैं। भारतीय सेना ने प्रोजेक्ट नमन का शुभारंभ किया है। भारतीय सेना ने जो भी हमारे शहीद जवान हैं या भूतपूर्व सैनिक हैं उनको पेंशन संबंधी या अन्य किसी संबंध से कोई भी परेशानी होती है तो चौदह सेंटर यहाँ पर डेवलप किए जा रहे हैं भारतीय सेना द्वारा, ताकि जो भी पेंशन भोगी परिवार हैं भारतीय सेना के या जो भी भूतपूर्व सैनिक हैं उनको इस संबंध में कोई भी परेशानी ना हो। आगे चलकर 200 सेंटर इंडिया में डेवलप किए जाएंगे। पीएम मोदी ने महाराष्ट्र के पालघर में वाधवन बंदरगाह परियोजना पर आधारशिला रख दी है और छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की ये परियोजना है और इसमें ये अगर डेवलप हो जाएगी तो ये विश्व के टॉप टेन बंदरगाह में से एक बन जाएगा। फिलहाल भारत में तेरह बंदरगाह हैं और इन तेरह बंदरगाहों में सबसे बड़ा बंदरगाह आज आपको कमेंट सेक्शन पर लिखकर बताना है। तो महाराष्ट्र के पालघर में एक नया बंदरगाह ओपन किया गया है, नाम है उसका वाधवन बंदरगाह। प्रधानमंत्री मोदी ने तीन नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई है। इस तरीके से आज की डेट में भारत में 102 वंदे भारत ट्रेन चल रही हैं। ये जो तीन ट्रेनें हैं ये चेन्नई से नागरकोइल, मदुरई से बेंगलुरु और मेरठ से लखनऊ के बीच में चलाई जा रही हैं। इस तरीके से अब 102 वंदे भारत ट्रेन चल रही हैं। पहली बार 15 फरवरी 2019 में पहली वंदे भारत ट्रेन चलाई गई थी। तो दोस्तों ये रहे आज के हमारे इंपॉर्टेंट Current Affairs. उम्मीद करते हैं ये Current Affairs आपको पसंद आए होंगे। अभी के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी कल फिर मिलेंगे कुछ नए Current Affairs के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना। Bye bye, take care.